नमस्कार साथियों, DIVYA GYAAN के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है गिरीश मिश्रा। दोस्तों, आज जो है उत्तराखंड सरकार धामी कैबिनेट की जो है आज एक बैठक थी, वो समाप्त हुई है। आज जो है कैबिनेट में जो है कुछ बड़े फैसले हुए हैं, उस पर हम आज जो है इस वीडियो में नज़र रखेंगे। तो जैसा कि पहले से ज्ञात था कि आज जो कैबिनेट होने वाली है, इसमें सरकार पहला बिंदु जो है बजट सत्र जो शुरू होने वाला है उस पर बात करने वाली थी। दूसरा इसमें बात होने वाली थी प्राइमरी भर्ती की जो नियमावली थी उसके उसका जो संशोधन था और उस संशोधन को जो हरी झंडी मिलनी थी। तीसरा lt और लेक्चरर, lt और लेक्चरर भर्ती को लेकर जो है जो पेंच जो है शासन के स्तर से थे उनको जो है क्लियर करते हुए इस भर्ती को हरी झंडी देनी थी। इसके साथ साथ और भी मामले थे, तो इस पर क्या फैसला हुआ है आज, आइए देखते हैं। तो सबसे पहले आज जो कैबिनेट हुई है उसमें उत्तराखंड में आज धामी कैबिनेट की बैठक हुई है। ये बैठक सचिवालय में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की अध्यक्षता में मंत्रिमंडल की बैठक हुई है। बैठक में कई बड़े फैसले हुए। बताया जा रहा है कि 26 जनवरी से विधानसभा बजट सत्र आहूत हो रहा है, यानी कि जो 26 फरवरी है वहाँ से 1 मार्च के बीच में ये जो है बजट सत्र रखा गया है। आज बैठक में, बैठक में बजट को मंजूरी देने के साथ ही कैबिनेट में कई बड़े फैसले हुए हैं। आइए जानते हैं इस पर क्या फैसले हुए हैं। तो एक एक करके देखते हैं इस पर। तो पहला जो इसमें बड़ा फैसला हुआ है वो हुआ है ऊर्जा विभाग का ललेखा विवरण विधानसभा के पटल पर रखा जाएगा। इसमें पहला जो फैसला हुआ था ये हुआ था। दूसरा फैसला हुआ है आवास विभाग के रेरा के दो संशोधन हुए हैं। साथ में आवास विभाग में जो ई डब्ल्यू एस बिल्डिंग होती है बनाने के लिए सेंट्रल फंड में 5000 वर्ग मीटर से कम वाले और अब उससे बड़े वालों को भी अब पैसा जमा कराने का ऑप्शन होगा। ई डब्ल्यू एस बनाने की ज़रूरत उसमें नहीं पड़ेगी। साथ में ई डब्ल्यू एस के प्रोजेक्ट बनाने के लिए अब ऊंचाई का ऊंचाई की जो है कि कितनी उसमें हाइट होगी इसकी कोई रोक टोक नहीं होगी। पहले 12 मीटर से ज़्यादा यहाँ पर लिमिट रखी गई थी कि 12 मीटर से ज़्यादा नहीं बना सकते हैं, लेकिन वो, वो जो लिमिट है वो अब हटा दी गई है। साथ में डिप्लोमा इंजीनियर के प्रमोशन को साथ में मंजूरी दे दी गई है। तो ये बड़ा फैसला है कि डिप्लोमा इंजीनियर जो हैं उनके प्रमोशन को यहाँ पर हरी झंडी दे दी गई है। साथ में वित्त विभाग का इंडस्ट्री के रजिस्ट्री में पहले पूरी स्टाम्प ड्यूटी ली जाएगी, बाद में प्रतिपूर्ति भी दी जाएगी। साथ में जमरानी बाँध और सौंग दोनों को, जो सौंग बाँध है, दोनों को मंजूरी अब जल्द निर्माण यहाँ पर शुरू होगा, इनको मंजूरी दे दी गई है। सिंचाई और पेयजल की योजना इससे जो है सुचारू रूप से शुरू की जाएगी। बढ़ते हैं आगे। सरफेस वाटर में बोरिंग पर रोक लगाई है, भूजल का प्रयोग कर प्रोजेक्ट यहाँ पर बनाया जाएगा। साथ में गैंगस्टर एक्ट में संशोधन किया गया है। बाल श्रम, जली करेंसी, मानव व्यापार, बंधुआ मजदूरी कराने वालों पर भी अब जो है गैंगस्टर एक्ट लगेगा। तो जो गैंगस्टर एक्ट है वो उसके अंतर्गत अब बाल श्रम भी आएगा। जो करेंसी को जो नष्ट कर देते हैं, जला देते हैं, वो लोग भी उसके अंतर्गत आएँगे। मानव व्यापार जो करते हैं वो भी गैंगस्टर एक्ट के अंदर आएँगे और जो मधुआ मजदूरी करवाते हैं उन पर भी गैंगस्टर एक्ट लगेगा। साथ में शिक्षा विभाग में क्या खबर आई है? शिक्षा का विभाग में जो खबर है, तेरह जनपदों में शिक्षा विभाग द्वारा लैब ऑन व्हील चलाई जाएगी। अगस्त फाउंडेशन करेगा इसमें काम। तो तेरह जनपदों में शिक्षा विभाग द्वारा लैब ऑन व्हील चलाई जाएगी और इसका जो संचालन करेगा वो अगस्त फाउंडेशन इसका काम करेगा। और सबसे बड़ी खबर यहाँ पर है lt शिक्षकों के लिए, जो बहुत से जो है उत्तराखंड में जो बीएड प्रशिक्षु हैं वो lt भर्ती का इंतज़ार कर रहे थे। तो उसमें lt भर्ती परीक्षा में एक बड़ा पेंच फंसा हुआ था। जैसा हम आपको पहले ही बता रहे थे कि जो कला वर्ग के अभ्यर्थी हैं उन पर जो है योग्यता को लेकर विवाद था। अब कला वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए बीएड की डिग्री अनिवार्य होगी। कला जो उन्होंने जो उनका कोर्स है कला विषय के साथ साथ उनको बीएड करना भी जरूरी होगी। तो इससे जिन अभ्यर्थियों का जो है बीएड है कला वर्ग वालों का, उन उनमें तो खुशी की लहर इसमें देखी जाएगी और जिन अभ्यर्थियों का जो है बीएड नहीं है उन पर जो है निराशा इसमें देखने को मिलेगी। साथ में इस वजह से जो शिक्षक भर्ती रुकी हुई थी, ये जो है अब उम्मीद जताई जा रही है कि आचार संहिता से पहले lt की भर्ती अब आने की पूरी संभावना बनी रहेगी, क्योंकि ये पेच यहाँ पर समाप्त कर दिया गया है, क्योंकि कला वर्ग के शिक्षक के लिए बीएड जरूरी होगा, यहाँ पर ये बात रखी गई है। संगीत के टीचर की नियमावली में संशोधन, अब छः साल का कोर्स ही अप्लाई होगा। संगीत प्रभाकर, जो संगीत के टीचर की नियमावली है, इसमें अब छः साल का कोर्स जो करेगा उसी को ही संगीत प्रभाकर की यहाँ पर जो है यहाँ पर उपाधि दी जाएगी। साथ में lt शिक्षकों का पूरी सर्विस में एक बार अंतरमंडलीय ट्रांसफ़र हो सकेगा, जिसमें गढ़वाल से कुमाऊं में जो है ट्रांसफ़र किया जा सकता है, पूरी सर्विस में एक बार ऐसा हो सकता है। साथ में शिक्षकों को यात्रा अवकाश देने का प्रस्ताव जल्द कैबिनेट में लाने के निर्देश दिए हैं। साथ में ग्राम विकास अधिकारियों को दो महीने की जो ट्रेनिंग हो रही है उसके भी उनको पैसे दिए जाएंगे, ये कैबिनेट में जो है ये आज मुहर लगी है इन बातों पर। साथ में ग्राम विकास अधिकारियों को दो महीने की ट्रेनिंग के पैसे दिए जाएंगे। बद्रीनाथ और केदारनाथ में स्वास्थ्य विभाग ने बनाया अस्पताल।
इसके संचालन के लिए टेंडर प्रक्रिया सात दिन में अब जो है पूरी करने की बात की गई है। साथ में बजट जो शुरू होने वाला है छब्बीस फरवरी से एक मार्च के बीच में, तो उसको भी मंजूरी दे दी गई है। तो ये बड़े फैसले आज जो है लिए गए थे जो आज कैबिनेट की बैठक हुई थी। अब इसमें जो एक बड़ा मामला आना था, बेसिक बेसिक शिक्षक संशोधन जो नियमावली थी उससे संबंधित आना आना था, तो पीआरटी से संबंधित जो नियमावली बननी थी उस पर आज जो है कोई भी इसमें बात नहीं की गई है। इसका मतलब ये ये जो पेंच है अभी भी सचिवालय स्तर पर ही फंसा हुआ है और बिना जो है यहाँ पर बड़ा कदम उठाए या हम कह सकते हैं कि बिना आंदोलन किए, बिना धरना प्रदर्शन के जो है यहाँ पर प्राइमरी भर्ती से संबंधित नियमावली, बेसिक शिक्षा से संबंधित नियमावली संशोधित होकर नहीं आ पाएगी, क्योंकि आपको पता है कि जो काम होता है बहुत ही स्लो चलता है यहाँ पर अधिकारियों के बीच में। तो बिना यहाँ पर धरना प्रदर्शन किए, बिना जो है रैली किए, बिना जो है धरना दिए यहाँ पर ये नियमावली संशोधित होना अभी बहुत मुश्किल है, क्योंकि 10 मार्च से यहाँ पर जो है आचार संहिता लग जाएगी और आचार संहिता लगने के बाद से नई जो है भर्ती प्रक्रिया शुरू नहीं हो पाएगी और उसके बाद ये प्रक्रिया आपकी जून जुलाई में चले जाएगी। और आपको पता है उत्तराखंड में भर्ती तभी निकलती है जब यहाँ पर चुनाव हो, होते हैं। तो अभी चुनाव का मौसम है, अगर अभी नहीं निकलती है तो अगली अगले चुनाव आपको पता है 2027 में, तो 2027 में कुछ ना कुछ कारणों से भर्ती लटकी रह सकती है, ऐसी पूरी संभावना बनी हुई है। साथ में अभी लेक्चरर भर्ती को लेकर भी कुछ पे, पेंच है, उसकी भी बात अभी नहीं हो पाई है। हो सकता है कि इस पर भी जल्द ही इस पर आचार संहिता से पहले कुछ निर्णय हो। अगर हो जाता है तो अच्छी बात है, क्योंकि आपको पता है कल जो है 22 फरवरी को उत्तराखंड जो है बीएड और डीएलएड अभ्यर्थियों द्वारा सचिवालय कूच किया जाना है, जिसमें उनकी प्रमुख मांग यह है कि उत्तराखंड में जो है जल्द ही lt लेक्चरर और पीआरटी भर्ती शुरू की जाए। तो इसको लेकर कल जो है बीएड और डीएलएड अभ्यर्थियों का जो है परेड ग्राउंड देहरादून से सचिवालय तक जो है कूच किया गया है। अब इसका कितना प्रभाव पड़ता है वो आने वाले दिनों में पता चलेगा। तो इसी के बाद ही भाई यहाँ पर उत्तराखंड में शिक्षक भर्ती को लेकर जो है स्थिति साफ हो सकती है, क्योंकि बिना जो है धरना प्रदर्शन और आंदोलन के यहाँ पर नई भर्ती निकलना जो है शिक्षा विभाग में खासकर बहुत ही टेढ़ी खीर साबित हुई है, पुराना अगर आप इतिहास देखते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि कल जो धरना प्रदर्शन होने वाला है, सचिवालय कूच होने वाला है, उससे एक सार्थक और सकारात्मक परिणाम आपको देखने को मिलेगा। और जल्द ही 10 मार्च से पहले जो है पीआरटी भर्ती हो या आपका lt भर्ती पर भर्ती हो या लेक्चरर भर्ती प्रक्रिया हो, जल्द से जल्द शुरू हो पाएगी। तो ये थी आज की हमारी जो है कैबिनेट मीटिंग से संबंधित वीडियो। इसी प्रकार की वीडियो के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए। मिलते हैं अपने नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।